कोई भी हम निकाल सकते हैं। अदरवाइज यूनिट या तो आपका गिवन हो सकता है, अगर नहीं गिवन तो इस फॉर्मूले में अगर आपको ओपनिंग फिनिश गुड्स दे दे और क्लोजिंग फिनिश गुड्स दे दे और यूनिट सेल्स दे दे तो आप निकाल लोगे यहाँ पे, इस तरीके से अप्लाई होगा। तो यहाँ मेन पॉइंट आपका यही है, इसके अलावा आपका कोई भी मेन पॉइंट नहीं रहेगा। अभी एक और क्वेश्चन करूंगा मैं, तो एक बार फटाफट से ये हमारे बुक के अंदर 1.4 है आपके महेश्वरी मित्तल के बुक में, इलस्ट्रेशन नंबर 1.4, तो इसको एक बार नोट करिए फटाफट, फिर मैं अगले टॉपिक पे चलता हूँ। इसके अगले टॉपिक क्या, हमने क्वेश्चन ही करने हैं, जितने क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे उतना ज्यादा हमें समझ में आएगा ये।